हेलो फ्रेंट्स नमस्कार, वेलकम टो आवर चैनल फ्रेंट्स आप सभी जानते हैं NEET 2021 की OMR सीट जारी कर दी गई है साथ में प्रोविजनल आन्सवर की भी जारी कर दी गई है होप सो की आप सभी को मिल भी गई होगी तो दोस्तो अब final answer की जो है वो कब आएगी तो सबसे पहले दोस्तो 17 अक्टूबर तक आप जो है questions पर objection डाल सकते हैं अगर आपको लगता है कि इस questions का answer जो है वो anti के द्वारा दिया गया वो गलत है और इसका answer यह आना चाहिए था दोस्तो तो 17 अक्टूबर तक आप जो है questions पर objection डाल सकते हैं और कौन कौन से वो questions है जिन पर objection डालने है वो भी हम आपको पताएंगे दोस्तो साथ में जो 17 अक्टूबर तक objection डालने के बाद दोस्तो 18 या 19 अक्टूबर को आपकी final answer की जारी कर दी जाएगी दोस्तो और उसके 2-3 निन के अंदर आपका final result मतलब की 22 अक्टूबर को आपका final result डिकलेर कर दिया जाएगा जी हाँ दोस्तो अब बात करते हैं नीट 2021 के अंदर ऐसे कौन से question है जिन पर हम objection डाल के bonus marks ले सकते हैं चार ऐसे question है दोस्तो मतलब की 16 नंबर आपको मिल सकते है और 16 नंबर दोस्तो कटोफ में कितना variation डाल सकते हैं आप सभी भी जानते हैं और आपको कितना फाइदा पहुचा सकते हैं ये बात भी जानते हैं अब बात या आती है दोस्तो अगर objection मिलेगा objection आप डालोगे तो bonus marks मिलेगा वो क्या सभी को मिलेगा तो दोस्तो अभी तक तो anti द्वारा ये बोला गया है जो objection डालेगा उसी को जो है bonus marks मिलेगा तो दोस्तो चलिए देखते हैं वो questions सबसे पहले question है दोस्तो which one of the following methods can be used to obtain highly pure metal which is liquid at room temperature तो दोस्तो इसके दो answer right बन रहे हैं एक तो है distillation और एक है zone refining तो दोस्तो अगर आपने तीसरे या फिर चोथे answer में से कोई भी answer जो है click किया है तो आप यहाँ पर जो है जरूर objection डालीगा दोस्तो अगर आपने first or second किया है तो आप जो है objection ना भी डाले तो भी चलेगा लेकिन दोस्तो मेरा तो मानना ये है कि अगर आपकी financially condition ठीक है तो आप जो है इस क्योशन में objection डूर जाल दें तो इसका राइट answer distillation भी बन रहा है और zone refining भी बन रहा है इसके बाद जो next question है दोस्तो among the following alkaline earth metal halides one which is covalent and soluble in organic solvent is तो इसका answer दोस्तो barium chloride भी बन रहा है इसका answer magnesium chloride भी सभी के सभी जो option दिये गए है इनमें doubt बना हुआ है दोस्तो तो इसके अंदर आपको जो है bonus marks मिलने के chance पूरे-पूरे है आप अपने teacher से जो है discuss करके इसकी explanation दे करके जो है answer इसका जो है challenge कर सकते हैं जिससे कि आपको bonus marks मिल जाएगा इसके बाद दोस्तो next question है an organic compound contain 78% carbon and remaining percentage of hydrogen the right option for the empirical formula of this compound is atomic weight of carbon is 12 and hydrogen is 1 तो यह weight भी रखा दोस्तो तो इसके according इन में से कोई भी option ऐसा नहीं है जिसका जो है an organic compound contain 78% carbon जिसके अंदर 78% carbon हो दोस्तो ऐसा कोई भी option नहीं है तो इसका right answer दोस्तो इन में से कोई भी नहीं है इस पे आप objection डालोगे दोस्तो तो जुरूर आपको bonus marks मिल जाएगा कुछ से जो है ऐसे भी बॉल रहे हैं कि इसके अंदर जो nearby question है nearby answer भी लगेगा तो nearby क्यो लगेगा दोस्तो ऐसा तो कोई वो ही नहीं है तो simple जो है एक mathematical question है तो इसमें जो है exact होना चाहिए तो इसमें जो है आपको bonus marks मिलने के चानले पूरे पूरे हैं दोस्तो साथ में एक question bio का है दोस्तो जिसके अंदर जो है option दिये गए है A, B, C, D और इन में से आपको बताना होता है दोस्तो तो वो question आप देख लीजिएगा मैं आपको जो community post में वो डाल दूँगा तो दोस्तो इस प्रकार से आपको 16 bonus marks मिल सकते हैं अगर आप explanation बिसमूल अच्छे से देते हैं सबसे पहले में बता दो दोस्तो इस वहें में मत रहना कि अगर आप objection नहीं डालेंगे जोड़ी चैनल को सबस्क्राइब कर दें वीडियो को लाइक कर दें कोमेंट करके अपना प्यार दिखाना नहीं बूलें थैंक्यू